गायत्री उपनिषद। वेदों से ब्राह्मण ग्रंथों का आविर्भाव हुआ है। प्रत्येक वेद के कई कई ब्राह्मण ग्रंथ थे, पर अब उनमें से थोड़े ही प्राप्त होते हैं। काल की कुटिल गति ने उनमें से कितनों को लुप्त कर दिया। ऋग्वेद के दो ब्राह्मण मिलते हैं, शांखायन और ऐतरेय। शांखायन को कौशितकी भी कहते हैं। यजुर्वेद के तीन ब्राह्मण प्राप्त हैं, शतपथ ब्राह्मण, काण्व ब्राह्मण, तैत्तिरीय ब्राह्मण। सामवेद के ग्यारह ब्राह्मण उपलब्ध हैं, आर्षेय ब्राह्मण, जैमिनी आर्षेय ब्राह्मण, संहितोपनिषद ब्राह्मण, मंत्र ब्राह्मण, वंश ब्राह्मण, साम विधान ब्राह्मण, षड विंश ब्राह्मण, दैवत ब्राह्मण, तांडेय ब्राह्मण, जैमिनीय ब्राह्मण, जैमिनीय उपनिषद ब्राह्मण। अथर्ववेद का केवल मात्र एक ब्राह्मण मिलता है, जिसका नाम गोपथ ब्राह्मण है। गोपथ की इकतीस से लेकर अड़तीस तक आठ कंडिकाएं gayatri उपनिषद कहलाती हैं। इनमें मैत्रेय और मौदगल्य के परस्पर विवाद के उपाख्यान द्वारा gayatri का महत्वपूर्ण रहस्य समझाया गया है। साधारण शब्दार्थ के अनुसार बुद्धि प्रेरणा की प्रार्थना ही gayatri का तात्पर्य है, परंतु इस उपनिषद में ब्रह्म विद्या एवं पदार्थ विद्या से संबंध रखने वाले कई रहस्यों पर प्रकाश डाला गया है। अथ गायत्री उपनिषद।
एतद्धस्म एतद्विद्वांसम् एकादशाक्षम मौद्गल्यं ग्लावो मैत्रेयो भ्याजगाम।
एकादशाक्ष मौदगल्य के समीप ग्लाव मैत्रेय आए।
स तस्मिन् ब्रह्मचर्यं वसतो विज्ञायोवाच किं स्विन्मर्यादा अयं तन्मौद्गल्योऽध्येति। यदस्मिन् ब्रह्मचर्ये वसतीति।
मौदगल्य के ब्रह्मचारी को देखकर और उसे सुनाकर ग्लाव ने उपहास उड़ाते हुए कहा, मौदगल्य अपने इस ब्रह्मचारी को क्या पढ़ाता है, अर्थात कुछ नहीं पढ़ाता है।
तद्धि मौद्गल्यस्यान्तेवासी शुश्राव। स आचार्याय व्रज्याचचष्टे।
मौदगल्य के ब्रह्मचारी ने इस बात को सुनकर अपने आचार्य के पास जाकर कहा,
दुरधीयानं वा अयं भवन्तमवोचद्यो अयमद्यातिथिर्भवति।
जो आज अतिथि हुए हैं आपको उन्होंने मूर्ख कहा है।
किं सौम्य विद्वानिति।
क्या वो विद्वान हैं? मौदगल्य ने पूछा।
त्रीन् वेदान् ब्रूते भो इति।
हाँ, वे तीनों वेदों के प्रवचन करता हैं, शिष्य ने कहा।
तस्य सौम्य यो विस्पष्टो विजिगीषोऽन्तेवासी तन्मेह्वयेति।
हे सौम्य, उसका जो विद्वान सूक्ष्मदर्शी तथा विजय चाहने वाला शिष्य हो, तुम उसे मेरे पास ले आओ।
तमाजुहाव तमभ्युवाचासाविति भो इति।
तब वो उसे बुला लाया और बोला, वे ये हैं।
किं सौम्यत आचार्योऽध्येतीति।
मौदगल्य ने उससे पूछा, हे सौम्य, तुम्हारे आचार्य क्या पढ़ाते हैं?
त्रीन् वेदान् ब्रूते भो इति।
उसने उत्तर दिया, वे तीनों वेदों का प्रवचन करते हैं।
यन्नु खलु सौम्यस्माभिः सर्वे वेदा मुखतो गृहीताः। कथन्त एवमाचार्यो भासते। कथं नु स चेत् सौम्य दुरधीयानो भविष्यति। आचार्योवाच ब्रह्मचारी ब्रह्मचारिणे सावित्रीं प्राह इति वक्ष्यति।
हे सौम्य, यदि वे यह जानते होंगे तो कहेंगे कि आचार्य अपने ब्रह्मचारी को जिसका उपदेश देते हैं वो सावित्री है, अर्थात जो गायत्री का शब्दार्थ स्थूल अर्थ है उसे ही बता देंगे।
तत्त्वं ब्रूयाद्दुरधीयानं तं वै भवान् मौद्गल्यम् अवोचत्सत्त्वायं प्रश्नम् अप्राक्षीन्न तं यवोच। पुरा संवत्सरादार्तिं मा कृष्यसीति।
तब तुम कहना कि आपने तो आचार्य मौदगल्य को मूर्ख बतलाया था, वे आपसे जो प्रश्न पूछते हैं उसे आप नहीं बतला सके तो एक वर्ष के भीतर ही आपको कुछ कष्ट होगा।
शिष्टाः शिष्टेभ्य एवं भाषेरन् यं ह्येनमहं प्रश्नं पृच्छामि न तं विवक्ष्यति न ह्येनमध्येतीति।
हे सौम्य, हमने भी सब वेदों का अध्ययन किया है, फिर तुम्हारे आचार्य मुझे मूर्ख क्यों कहते हैं? क्या शिष्टों के लिए ऐसा कहना ठीक है? हम उनसे जो प्रश्न पूछेंगे वे उसे न बतला सकेंगे, वे उसे पढ़ाते भी नहीं होंगे।
सः मौद्गल्यः स्वमन्ते वासिनमुवाच परेहि सौम्य ग्लावं मैत्रेयमुपसीद अधीहि भोः सावित्रीं गायत्रीं। चतुर्विंशतियोनिं द्वादशमिथुनां यस्या भृग्वङ्गिरसश्च क्षुर्यस्यां सर्वमिदं श्रितं तां भवान् प्रब्रवीत्विति। गोपथ ब्राह्मण पूर्वार्ध अध्याय एक श्लोक संख्या इकतीस।
तब उन मौदगल्य ने अपने ब्रह्मचारी से कहा कि हे सौम्य, तुम जाओ, ग्लाव मैत्रेय के समक्ष उपस्थित होकर कहो कि बारह मिथुन तथा चौबीस योनि वाली भृगु और अंगिरा जिसके नेत्र हैं तथा जिसके आश्रित ये सब हैं, उस सावित्री गायत्री को हमें पढ़ाइए। इस कंडिका में मौदगल्य ने मैत्रेय से गायत्री का रहस्य पूछवाया है। साधारण अर्थ तो सभी जानते हैं कि इस मंत्र में परमात्मा से ये प्रार्थना की गई है कि वे हमें सद्बुद्धि की प्रेरणा दें। ऐसे मंत्र तो श्रुति स्मृतियों में अनेक भरे पड़े हैं, जिसमें इसी प्रकार की या इससे भी उत्तम रीति से बुद्धि विवेक आदि के लिए प्रार्थनाएं की गई हैं। फिर गायत्री में ही ऐसी क्या विशेषता है जिसके कारण उसे वेद माता कहा गया और समस्त श्रुति क्षेत्र में इतना महत्व दिया गया? इसका कोई ना कोई बड़ा कारण अवश्य होना चाहिए। मौदगल्य ने उसी रहस्य एवं कारण को मैत्रेय से पूछवाया।
स तत्राजगाम यत्रेतरो बभूव तं ह पप्रच्छ सः न प्रतिपेदे।
मौदगल्य का शिष्य मैत्रेय के पास आया, उसने उनसे पूछा, किंतु वे उसका उत्तर नहीं दे सके।
तं होवाच दुरधीयानं तं वै भवान् मौद्गल्यमवोचत्स त्वा यं प्रश्नमप्राच्छीन्न तं व्यवोचः पुरा संवत्सरादार्ति मा कृष्यसीति।
उसने कहा, आपने मौद्गल्य को मूर्ख कहा था, उन्होंने जो आपसे पूछा आप उसे नहीं बतला सके, इसलिए एक वर्ष में आपको कष्ट होगा।
सः मैत्रेयः स्वानन्तेवासिन उवाच यथार्थं भवन्तो यथा गृहं यथा मनो विप्रसृज्यन्तां दुर्धीयानं वा अहं मौद्गल्यमवोचं स मायं प्रश्नमप्राक्षीन्न तं व्यवोचं तमुपैष्यामि शान्तिं करिष्यामि इति।
तब मैत्रेय ने अपने शिष्यों से कहा, अब आप लोग अपनी अपनी इच्छानुसार अपने अपने घरों को लौट जाइए। मैंने मौद्गल्य को मूर्ख कहा था, पर उन्होंने जो कुछ पूछा है मैं उसे नहीं बतला सका हूँ। मैं उनके पास जाऊंगा और उन्हें शांत करूंगा।
सः मैत्रेयः प्रातः समित्पाणिं मौद्गल्यमुपससादासावाग्रहं भो मैत्रेयः।
दूसरे दिन प्रातःकाल हाथ में समिधा लेकर मैत्रेय अनुग्रहशील मौद्गल्य ऋषि के पास आए और कहा, मैं मैत्रेय आपकी सेवा में आया हूँ।
किमर्थमिति?
किस लिए? उन्होंने पूछा।
दुर्धीयानं वा अहं भवन्तमवोचं त्वं मायं प्रश्नमप्राक्षीर्ण तं व्यवोचं त्वामुपैष्यामि शान्तिं करिष्यामिति।
मैत्रेय ने कहा, मैंने आपको मूर्ख कहा था, आपने जो कुछ पूछा उसे मैं नहीं बता सका। अब मैं आपकी सेवा में उपस्थित होऊंगा और आपको शांत करूंगा।
सहोवाच अत्र वा उपेतं च सर्वं च कृतं पापकेन त्व यानेन चरन्तमाहुः अथोऽयं मम कल्याणस्तं ते ददामि तेन याहीति।
मौद्गल्य ने कहा, आप यहाँ आए हैं, लेकिन लोग कहते हैं कि आप यहाँ शुद्ध भावना से नहीं आए हैं, तो भी मैं तुम्हें कल्याणकारी भाव देता हूँ, तुम इसे लेकर लौटो।
सहोवाच एतदेवात्रात्विषं च नृशंस्यं च यथा भवानाह उपायामित्येवं भवन्तमिति।
मैत्रेय ने पूछा, आपका कहना अभयकारी एवं सदैव है, आपकी सेवा में समित पाणी होकर उपस्थित होता हूँ।
तमहोपेयाय
अब वे विधिपूर्वक उनकी सेवा में उपस्थित हुए।
तमहोपेत्य पप्रच्छ।
उपस्थित होकर पूछा,
किं स्विदाहुर्भोः सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य कवयः किमाहुः धियो विचक्ष्व यदिताः प्रविश्य प्रचोदयात् सविता याभिरेतीति।
सविता का वरेण्य किसे कहते हैं? उस देव का भर्ग क्या है? यदि आप जानते हो तो धी संज्ञक तत्वों को कहिए जिनके द्वारा सबको प्रेरणा देता हुआ सविता विचरण करता है।
तस्मा एतत् प्रोवाच।
उन्होंने उत्तर दिया,
वेदांश्छन्दांसि सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य कवयोन्नमाहुः। कर्माणि धियस्तदु मे ब्रवीमि प्रचोदयात् सविता याभिरेतीति।
वेद और छंद कविता का वरेण्य है। विद्वान पुरुष अन्न को ही देव का भर्ग मानते हैं। कर्म ही वो धी तत्व है जिसके द्वारा सबको प्रेरणा देता हुआ सविता विचरण करता है।
तमुपसंगृह्य पप्रच्छाधीहि भोः कः सविता का सावित्री। गोपथ ब्राह्मण पूर्वार्ध अध्याय एक।
ये सुनकर उन्होंने फिर पूछा, सविता क्या है और सावित्री क्या है? मौद्गल्य के अभिप्राय को मैत्रेय भली प्रकार समझ गए। उन्होंने सच्चाई के साथ विचार किया तो जाना कि मैं gayatri के उस रहस्य को नहीं जानता हूं जिसके कारण उन्हें इतना महत्व प्राप्त है। उन्होंने सोचा, ये मूल कारण न मालूम हो तो उसके बाह्य प्रतीकों को जान लेने मात्र से कुछ लाभ नहीं हो सकता। इसलिए वेदों का प्रवचन करने से तब तक क्या लाभ जब तक कि उसका मूल कारण न मालूम हो। ये सोचकर उन्होंने निश्चय किया कि पहले मैं gayatri का रहस्य समझूंगा, तब अन्य कार्य करूंगा। उन्होंने अपने विद्यार्थियों की छुट्टी कर दी और स्वयं नम्र बनकर समिधा हाथ में लेकर शिष्य भाव से मौद्गल्य के पास पहुंचे। विद्या प्राप्त करने की, विशेष रूप से आध्यात्म विद्या की यही परिपाटी है कि शिक्षार्थी अपने अध्यापक के पास नम्र होकर उसके प्रति श्रद्धा भाव मन में धारण करके पढ़ने जाए। इस आर्ष प्रणाली को छोड़कर आज के उच्छृंखल स्टूडेंट जिन उज्जड भावनाओं के साथ शिक्षा प्राप्त करते हैं, वो शिक्षा गुरु का आशीर्वाद न होने से निष्फल हो जाती है। मैत्रेय ने पूछा, gayatri के प्रथम पद में आए हुए शब्दों का रहस्य बतलाइए। पहला, सविता का वरेण्य क्या है, अर्थात उस तेजस्वी परमात्मा को किससे वरेण्य किया जाता है, ईश्वर किस उपाय से प्राप्त होता है? दूसरा, उस देव का भर्ग क्या है, देव कहते हैं श्रेष्ठ को, भर्ग कहते हैं बल को। देव का भर्ग क्या है? तीसरा, जिसके द्वारा परमात्मा सबको प्रेरणा करता है, अर्थात वो माध्यम क्या है जिसके द्वारा ईश्वर की कृपा होती है। इन तीनों तत्वों को मैत्रेय ने मौदगल्य से पूछा। इनका संक्षिप्त उत्तर मौदगल्य ने दिया है, वो बड़े ही मार्के का है। इन उत्तरों पर जितना गंभीरता पूर्वक विचार किया जाए उतना ही उनका महत्व प्रकट होता है। मौदगल्य कहते हैं, वेद और छंद सविता का वरेण्य है। अन्न को ही देव का भर्ग कहते हैं। कर्म ही धी तत्व है, इसके द्वारा परमात्मा सबको प्रेरणा देता है, सबका विकास करता है। आइए तीनों प्रश्नों पर पृथक पृथक विचार करें। पहला, वेद अर्थात ज्ञान, छंद अर्थात अनुभव। वास्तव में आत्मज्ञान से परमात्मा की प्राप्ति होती है, पर वो ज्ञान केवल वाचिक नहीं होना चाहिए। भारवाही गधे की तरह अनेक पुस्तकें पढ़ लेने से, शुक सारिकाओं की भांति कुछ रटे हुए शब्दों का प्रवचन कर देने से काम नहीं चल सकता। हमारा तत्वज्ञान अनुभव सिद्ध होना चाहिए, जिसके कारण तर्क, प्रमाण और उदाहरण के द्वारा सत्य मान लिया जाए। उस सत्य के प्रति मनुष्य के मन में अगाध श्रद्धा होनी चाहिए और उस श्रद्धा का जीवन में व्यावहारिक आचरण होना चाहिए। पहले पूरी तत्परता, सच्चाई और निष्पक्षता से ये देखना चाहिए कि कौन-कौन सिद्धांत उचित एवं कल्याणकारी हैं। जब ये विश्वास हो जाए कि सत्य, परोपकार, संयम, ईमानदारी आदि गुण सब दृष्टियों से श्रेष्ठकर हैं, तो उनके सिद्धांत का जीवन में आचरण होना चाहिए। सद्ज्ञान का श्रद्धा भूमि में परिपक्व होना यही ईश्वर की प्राप्ति का प्रधान उपाय है। बिना सिद्धांतों को जाने केवल अनुभव निर्बल है और बिना अनुभव का ज्ञान निष्फल है। जब मनुष्य का सद्ज्ञान श्रद्धा में परिणत हो जाता है, दंभ, छल, मात्सर्य, कपट, धूर्तता एवं दुराव को छोड़कर जब समस्त मनुभूमि में एक ही जाति की श्रद्धा स्थापित हो जाती है, तो उसी आधार पर परमात्मा की प्राप्ति होती है। वेद और छंद के सम्मिश्रण में सविता का वर्णन किया है और ज्ञान तथा अनुभव से परमात्मा को प्राप्त किया जाता है। दूसरा, इसी प्रश्न का उत्तर देते हुए मौद्गल्य कहते हैं, देव का भर्ग अन्न है, श्रेष्ठ का बल उसके साधन है। श्रेष्ठता को तभी बलवान बनाया जा सकता है जब उसको विकसित करने के लिए अन्न हो, साधन हो, साधन सामग्री लक्ष्मी एक शक्ति है जो असुर के हाथ में चली जाए तो असुरता को बढ़ाती है, और यदि देवों के हाथ में चली जाए तो उसके द्वारा देवत्व का विस्तार होता है। देवता बलवान होते हैं। शासन सत्ता क्रूर दुष्ट लोगों के हाथ में हो तो वे उससे दुष्टता फैलाते हैं। पिछली शताब्दियों में भारत की राजसत्ता विदेशियों के हाथ में रही है। इसके कारण उन्होंने भारत भूमि का कितना अधःपतन किया ये किसी से छिपा नहीं है। वही सत्ता जब अच्छे हाथों में आई तो थोड़े दिनों में रूस अमेरिका की भांति यहाँ भी उन्नत अवस्था प्राप्त होने की संभावना है। योगी अरविंद ने अपनी गीता पुस्तक में लिखा है, लक्ष्मी पर श्रेष्ठ लोगों को आधिपत्य करना चाहिए। इस प्रकार संसार में सुख शांति बढ़ेगी। यदि लक्ष्मी असुरों के पास चली गई तो उससे विश्व का अनिष्ट ही समझिए। देवताओं को भोग के लिए नहीं, लोभ के लिए नहीं, संग्रह के लिए नहीं, अहंकार प्रदर्शन के लिए नहीं, अन्याय करने के लिए नहीं, वरन इसलिए धन और साधन सामग्री की आवश्यकता है कि वे शक्तियों द्वारा देवत्व की रक्षा एवं वृद्धि कर सके। अन्न को, इस साधन सामग्री को लक्ष्मी का प्रतीक माना गया है। मौद्गल्य का उत्तर यह है कि देव का भर्ग अन्न है, श्रेष्ठ का बल साधन है। बिना साधन के तो वो बेचारा निर्बल ही रहेगा। मौद्गल्य का तीसरा उत्तर यह है कि कर्म ही धी तत्व है, इसी के द्वारा परमात्मा सबका विकास करता है। ये नितांत सत्य है कि परमात्मा की कृपा से सबका विकास होता है। परमात्मा सबको ऊपर की ओर, उन्नति की ओर प्रेरित करता है, पर यह भी जान लेना चाहिए कि उस प्रेरणा का रूप है धी। धी अर्थात वो बुद्धि जो कर्म के लिए प्रेरणा प्रोत्साहन देती है और कर्म करने में लगा देती है। परमात्मा की जिस प्रकार की कृपा होती है उसी प्रकार की बुद्धि प्राप्त होती है। किसी मनुष्य पर परमात्मा की कृपा है या नहीं, इसकी पहचान करनी हो तो वो इस प्रकार से हो सकती है कि वो मनुष्य उत्साहपूर्वक, तन्मयतापूर्वक, श्रम, जागरूकता और रुचि के साथ कार्य करता है या नहीं। जिसका स्वभाव इस रुचि का है, समझना चाहिए कि इनको विकसित करने के लिए परमात्मा ने इन्हें धी तत्व प्रदान किया है। कितने ही व्यक्ति आलसी, निकम्मे, हरामखोर होते हैं, निराशा जिन्हें घेरी रहती है, काम को आधे मन से अरुचिपूर्ण बेगार भुगतने की तरह करते हैं। जरा सा काम उन्हें पहाड़ मालूम होता है, थोड़े से श्रम में भारी थकान अनुभव करते हैं। ऐसे लोगों को धी तत्व से रहित समझना चाहिए।
ये प्रत्यक्ष है कि ईश्वर की कृपा पात्र नहीं है। कर्म प्रेरक बुद्धि के अभाव में वे दुर्भाग्यग्रस्त ही होंगे। मौद्गल्य का ये कथन गंभीर और सत्य है। इसके बारे में दो मत नहीं हो सकते। भाग्य का रोना रोने वाले, तकदीर को कोसने वाले, अपनी त्रुटि का दोष किसी दूसरे ज्ञात अज्ञात पर थोप कर झूठा मन संतोष भले ही कर लें, पर वस्तुस्थिति यही है कि उन्होंने ईश्वर की कृपा को प्राप्त नहीं किया। ये कृपा हर किसी के लिए सुलभ है, हर किसी के अपने हाथों में है। धी तत्वों को कर्मशीलता को अपनाकर हर कोई ईश्वरीय कृपा और उन्नति का अधिकारी बन सकता है। परमात्मा अपनी कृपा से किसी को वंचित नहीं रखता। मनुष्य ही दुर्बुद्धि के कारण उसका परित्याग कर देता है।
मन एव सविता वाक् सावित्री यत्र ह्येव मनस्तद्वाक् यत्र वै वाक् तन्मन इति एते द्वे योनि एकं मिथुनम्।
मन सविता है, वाक gayatri. जहां मन है वहां वाक है, जहां वाक है वहां मन। ये दोनों दो योनि और एक मिथुन है।
अग्निरेव सविता पृथिवी सावित्री यत्र ह्येवाग्निस्तत्पृथिवी यत्र वै पृथिवी तदग्निरिति एते द्वे योनि एकं मिथुनम्। सावित्र्युपनिषद।
अग्नि सविता है, पृथ्वी सावित्री। जहां अग्नि है वहां पृथ्वी है, जहां पृथ्वी है वहां अग्नि है। ये दोनों दो योनि तथा एक मिथुन है।
वायुरेव सविता अंतरिक्षं सावित्री यत्र ह्येव वायुस्तदन्तरिक्षं यत्र वा अंतरिक्षं तद्वायुरिति एते द्वे योनि एकं मिथुनम्।
वायु सविता है, अंतरिक्ष सावित्री है। जहां वायु है वहां अंतरिक्ष है, जहां अंतरिक्ष है वहां वायु है। ये दोनों दो योनि और एक मिथुन है।
आदित्य एव सविता द्यौः सावित्री यत्र ह्येवादित्यस्तद्द्यौः यत्र वै द्यौस्तदादित्य इति एते द्वे योनि एकं मिथुनम्।
आदित्य सविता है, द्यो सावित्री। जहां आदित्य है वहां द्यो है, जहां द्यो है वहां आदित्य है। ये दोनों दो योनि और एक मिथुन है।
चंद्रमा एव सविता नक्षत्राणि सावित्री यत्र हेव चन्द्रमास्तन्नक्षत्राणि यत्र वै नक्षत्राणि तच्चन्द्रमा इति एते द्वे योनि एकं मिथुनम्।
चंद्रमा ही सविता है, नक्षत्र सावित्री है। जहाँ चंद्रमा है वहाँ नक्षत्र है, जहाँ नक्षत्र है वहाँ चंद्रमा है। वे दोनों दो योनि और एक मिथुन हैं।
अहरेव सविता रात्रिः सावित्री यत्र हेवाहस्तद्रात्रिः यत्र वै रात्रिस्तदहरिति एते द्वे योनि एकं मिथुनम्।
दिन सविता है और रात्रि सावित्री है। जहाँ दिन है वहाँ रात्रि है, जहाँ रात्रि है वहाँ दिन है। ये दो योनि और एक मिथुन है।
उष्णमेव सविता शीतं सावित्री यत्र ह्येवोष्णं तच्छीतं यत्र वै शीतं तदुष्णमिति एते द्वे योनि एकं मिथुनम्।
उष्ण सविता है, शीत सावित्री। जहाँ उष्ण है वहाँ शीत है, जहाँ शीत है वहाँ उष्णता है। ये दोनों दो योनि और एक मिथुन है।
अभ्रमेव सविता वर्षं सावित्री यत्र ह्येवाभ्रं तद्वर्षं यत्र वै वर्षं तद्भ्रमिति एते द्वे योनि एकं मिथुनम्।
बादल सविता है और वर्षण सावित्री। जहाँ बादल है वहाँ वर्षण है, जहाँ वर्षण है वहाँ बादल है। ये दोनों दो योनि तथा एक मिथुन है।
विद्युदेव सविता स्तनयित्नुः सावित्री यत्र ह्येव विद्युत् तत् स्तनयित्नुः यत्र वै स्तनयित्नुस्तद्विद्युदिति एते द्वे योनि एकं मिथुनम्।
विद्युत सविता है और उसकी तड़क सावित्री। जहाँ बिजली है वहाँ उसकी तड़क है, जहाँ तड़क है वहाँ बिजली है। ये दोनों दो योनि और एक मिथुन है।
प्राण एव सविता अन्नं सावित्री यत्र ह्येव प्राणस्तदन्नं यत्र वा अन्नं तत्प्राणम् इति एते द्वे योनि एकं मिथुनम्।
प्राण सविता है, अन्न सावित्री। जहाँ प्राण है वहाँ अन्न है, जहाँ अन्न है वहाँ प्राण है। ये दो दो योनि तथा एक मिथुन है।
वेदा एव सविता छन्दांसि सावित्री यत्र ह्येव वेदास्तच्छन्दांसि यत्र वै छन्दांसि तद्वेदा इति एते द्वे योनि एकं मिथुनम्।
वेद सविता है, छंद सावित्री। जहाँ वेद हैं वहाँ छंद हैं, जहाँ छंद हैं वहाँ वेद हैं। ये दो योनि और एक मिथुन है।
यज्ञ एव सविता दक्षिणा सावित्री यत्र ह्येव यज्ञस्तद्दक्षिणा यत्र वै दक्षिणास्तद्यज्ञ इति एते द्वे योनि एकं मिथुनम्।
यज्ञ सविता है और दक्षिणा सावित्री है। जहाँ यज्ञ है वहाँ दक्षिणा है, जहाँ दक्षिणा है वहाँ यज्ञ है। ये दो योनि तथा एक मिथुन है।
एतद्ध स्मतैद्विद्वांसमोपकारी मासस्तुर्ब्रह्मचारी ते संस्थित इति।
विद्वान तथा परोपकारी महाराज, आपकी सेवा में ये ब्रह्मचारी आया है।
अथैत आसस्तुराचित इव चितो बभूव अथोत्थाय प्राव्राजीदिति।
यह ब्रह्मचारी आपके यहाँ आकर ज्ञान से परिपूर्ण हो गया है। इसके बाद वे वहां से चले गए।
एतद्वा अहं वेदनैतासु योनिष्वित् एतेभ्यो वा मिथुनेभ्यः संभूतो ब्रह्मचारी मम पुरायुषः प्रेयादिति।
और उन्होंने कहा कि अब मैं इसे जान गया हूँ। उन योनियों अथवा इन मिथुनों में आया हुआ मेरा कोई ब्रह्मचारी अल्पायु नहीं होगा। अब प्रश्न होता है कि सविता क्या है और सावित्री क्या है। गायत्री का देवता सविता माना गया है। प्रत्येक मंत्र का एक देवता होता है जिससे पता चलता है कि इस मंत्र का क्या विषय है। गायत्री का देवता सविता होने से ये स्पष्ट है कि इस मंत्र का विषय सविता है। सविता की प्रधानता होने के कारण गायत्री का दूसरा नाम सावित्री भी है। मैत्रेय पूछते हैं कि भगवान सविता क्या है और ये सावित्री क्या है। महर्षि मौद्गल्य उन्हें उत्तर देते हैं कि सविता और सावित्री का अविच्छिन्न संबंध है। जो एक है वही दूसरा है। दोनों का मिलकर एक जोड़ा बनता है, एक केंद्र है, दूसरा उसकी शक्ति है। दोनों एक दूसरे के पूरक हैं। शक्ति मार्ग का महत्व उसकी शक्ति के विस्तार से है। यूं तो प्रत्येक परमाणु अनंत शक्ति का पुंज है। एक परमाणु के विस्फोट से प्रलय उपस्थित हो जाती है, पर इस प्रकार की गतिविधि होती तभी है जब उस शक्ति का विस्तार एवं प्रकटीकरण होता है। यदि वो प्रकटीकरण ना हो तो अनंत शक्तिशाली पदार्थ का भी कोई अस्तित्व नहीं, उसे कोई जानता तक नहीं। सविता कहते हैं तेजस्वी परमात्मा को और सावित्री कहते हैं उसकी शक्ति को। सावित्री सविता से भिन्न नहीं, वरन उसकी पूरक है। उसका मिथुन अर्थात जोड़ा है।
सावित्री द्वारा ही अचिंत्य, अज्ञेय, निराकार एवं निर्लिप्त परमात्मा इस योग्य होता है कि उससे कोई लाभ उठाया जा सके। ये बात बहुत सूक्ष्म और गंभीर विचार के उपरांत समझ में आने वाली है, इसलिए उपनिषदकार उसे उदाहरण दे देकर सुबोध बनाते हैं और इस गूढ़ तत्व को इस प्रकार उपस्थित करते हैं कि हर कोई आसानी से समझ सके। वे कहते हैं, मन सविता है, वाक सावित्री है। जहाँ मन है वहाँ वाक है, जहाँ वाक है वहाँ मन है। ये दोनों दो योनियां हैं, एक मिथुन है। इसी प्रकार अग्नि और पृथ्वी का, वायु और अंतरिक्ष का, आदित्य और द्यौ का, परमात्मा चंद्रमा और नक्षत्रों का, दिन और रात्रि का, उष्ण और शीत का, अग्नि और वरुण का, विद्युत और तड़क का, प्राण और अन्न का, वेद और छंद का, यज्ञ और दक्षिणा का मिथुन बताया गया है। ये तो थोड़े से उदाहरण मात्र हैं। ये उदाहरण बताकर उपनिषदकार ने बताया है कि अकेली कोई वस्तु प्रकट नहीं हो सकती, प्रकाश में नहीं आ सकती, विस्तार नहीं कर सकती। अव्यक्त पदार्थ तभी व्यक्त होता है जब उसकी शक्ति का प्रकटीकरण होता है। केवल परमात्मा बुद्धि की मर्यादा के बाहर है, उसे न तो हम सोच सकते हैं और न उसके समीप तक पहुंचकर कोई लाभ उठा सकते हैं। यह अव्यक्त परमात्मा सविता अपनी शक्ति सावित्री द्वारा सर्वसाधारण पर प्रकट होता है और उस शक्ति की उपासना द्वारा ही उसे प्राप्त किया जा सकता है। लक्ष्मी नारायण, सीताराम, राधा कृष्ण, उमाशंकर, सविता सावित्री, प्रकृति परमेश्वर के मिथुन यही बताते हैं कि ये एक दूसरे के पूरक हैं, प्रकट होने के कारण हैं। जीव भी माया के कारण अव्यक्त से व्यक्त होता है। ये मिथुन हेय या त्याज्य नहीं है, वरन क्रियाशीलता के विस्तार के लिए है। मनुष्य का विकास भी एकांगी नहीं हो सकता, उसे अपनी शक्तियों का विस्तार करना पड़ता है। जो अपनी शक्तियों को बढ़ाता है वही उन्नति की ओर अग्रसर होता है। शक्ति और शक्तिमान का अनन्योन्याश्रित संबंध है। जैसे सविता अपनी सावित्री से ओतप्रोत है, उसी प्रकार हमें भी अपने आप को बहुमुखी शक्तियों से परिपूर्ण बनाना चाहिए। अपने साथ अनेक व्यक्तियों का सहयोग संगठित करना चाहिए। जिसके मिथुन जितने अधिक हैं वो उतना ही सुखी है। इस शक्ति और शक्तिमान के रहस्य को जानकर मैत्रेय संतुष्ट हुए। उन्होंने कहा कि मैं आपका शिष्य अब ज्ञान की वास्तविक जानकारी से परिपूर्ण हो गया हूँ। अब मैं जान गया कि मेरा जो शिष्य इस योनि और मिथुन के रहस्य को जान लेगा वह अल्पायु नहीं होगा। वो शक्ति को अपना अविच्छिन्न अंग मानकर उसका दुरुपयोग नहीं करेगा, वरन सदुपयोग द्वारा सब प्रकार का लाभ उठाएगा। इस प्रकार शक्ति का रहस्य समझकर उसका सदुपयोग करने वाले अल्पायु कदापि नहीं हो सकते।
ब्रह्महेदं श्रियं प्रतिष्ठामायतनमैक्षत तत्तपस्व यदि तद्व्रते धियेत तत्सत्ये प्रत्यतिष्ठत।
ब्रह्म ने श्री प्रतिष्ठा आयतन को देखा और कहा कि तप करो। यदि तप के व्रत को धारण किया जाए तो सत्य में प्रतिष्ठा होती है।
स सविता सावित्र्या ब्राह्मणं सृष्ट्वा तत्सावित्रीं पर्यदधात्।
उस सविता ने सावित्री से ब्राह्मण की सृष्टि की तथा सावित्री को उससे घेर लिया।
तत्सवितुर्वरेण्यम् इति सावित्र्याः प्रथमः पादः।
तत्सवितुर्वरेण्यम ये सावित्री का प्रथम पाद है।
पृथिव्यर्चं समदधात ऋचा अग्निम् अग्निना श्रियं श्रियं स्त्रियं स्त्रिया मिथुनम्। मिथुनेन प्रजां प्रजया कर्म कर्मणा तपः। तपसा सत्यं सत्येन ब्रह्म ब्रह्मणा ब्राह्मणं ब्राह्मणेन व्रतं व्रतेन वै ब्राह्मणः संश्रितो भवति अशून्यो भवति अविच्छिन्नो भवति।
पृथ्वी से ऋक को जोड़ा युक्त किया, ऋक से अग्नि को, अग्नि से श्री को, श्री से स्त्री को, स्त्री से मिथुन को, मिथुन से प्रजा को, प्रजा से कर्म को, कर्म से तप को, तप से सत्य को, सत्य से ब्रह्म को, ब्रह्म से ब्राह्मण को, ब्राह्मण से व्रत को। ब्राह्मण व्रत से तीक्ष्ण होता है, पूर्ण होता है और अविच्छिन्न होता है।
अविच्छिन्नोऽस्य तन्तुरविच्छिन्नं जीवनं भवतीति। य एवं वेद यश्चैवं विद्वानेवमेतं सावित्र्याः प्रथमं पादं व्याचष्टे।
जो इस प्रकार से इसे जानता है और जानकर जो विद्वान इसकी इसी प्रकार व्याख्या करता है, वह उसका वंश तथा उसका जीवन अविच्छिन्न होता है। ब्रह्म जब तक अपने आप में केंद्रित था तब तक कोई पदार्थ नहीं था। जब उसने एकोहम बहुश्याम की इच्छा की, एक से बहुत बनने का उपक्रम किया, तो उस इच्छा शक्ति के कारण सृष्टि उत्पन्न हुई। जब ब्रह्मा ने उस सृष्टि का साक्षात्कार किया, उसमें तीन वस्तुएं प्रधान दिखाई दी, श्री, प्रतिष्ठा, आयतन अर्थात ज्ञान। इन विलक्षण सुख समिधाओं को किस प्रकार प्राप्त किया जा सकता है, इस रहस्य का उद्घाटन करते हुए ब्रह्म ने कहा कि तप करो अर्थात तन्मयता पूर्वक श्रम करो। यह किस प्रकार संभव है? तप से अभीष्ट वस्तुएं किस प्रकार प्राप्त हो सकती हैं, उसका भी ब्रह्म ने बड़े सुंदर ढंग से स्पष्टीकरण कर दिया। यदि तप का व्रत धारण किया जाए, तप को रुचिपूर्वक श्रमशीलता को अपना स्वभाव बना लिया जाए तो मनुष्य अवश्य ही सत्य में प्रतिष्ठित हो जाता है और अवश्य ही वही मार्ग मिल जाता है। उस मार्ग पर चलता हुआ प्राणी अभीष्ट को प्राप्त कर लेता है। अब प्रश्न है कि श्री प्रतिष्ठा और ज्ञान का अधिकारी कौन नियुक्त किया जाए? इस विलक्षण सुख साधना का अधिकारी हर कोई नहीं हो सकता। सविता ने, परमात्मा ने अपनी सत्य शक्ति से ब्राह्मण को बनाया और उसको सावित्री से घेर दिया, जिसमें सत्य तत्व विशेष है, जो ब्रह्म परायण है, वो व्यक्ति ब्राह्मण है। ऐसे व्यक्ति ईश्वरीय दिव्य भावों से, दिव्य शक्ति से घिरे रहते हैं। उन्हें श्री, प्रतिष्ठा और ज्ञान की प्राप्ति होती है। वे ही उनका सदुपयोग करके लाभान्वित होते हैं। अन्यों को इन तीनों का अधिकार नहीं है। यदि बलात् अनधिकृत रूप से कोई इन्हें प्राप्त कर लेता है तो उसके लिए ये वस्तुएं विपत्ति रूप बन जाती हैं। आसुरी भावनाओं से आच्छादित मनुष्य तपस्वी नहीं होते, जो उचित मार्ग से तप द्वारा ईमानदारी से इन वस्तुओं को प्राप्त करें। वे अवैधानिक रूप से, अनुचित मार्ग से, चालाकी से इन्हें प्राप्त करते हैं। ऐसी दशा में वो श्री, प्रतिष्ठा और ज्ञान उनके खुद के लिए तथा अन्य लोगों के लिए विपत्ति का कारण बनते हैं। आज हम देखते हैं कि धनी लोग धन संग्रह के लिए कैसे कैसे अनुचित तरीके अपनाते हैं और फिर उस संचित धन को कैसे अनुचित मार्ग में खर्च करते हैं। अपनी प्रतिष्ठा का दुरुपयोग करने वाले नेता, महात्मा, साधु, सन्यासी आदि की संख्या कम नहीं है। लोग औंधे सीधे मार्ग से नामवरी और वाहवाही लूटने के लिए प्रयत्न करते हैं। ज्ञान का दुरुपयोग करने वालों की भी कमी नहीं है। अश्लील, कुरुचिपूर्ण पुस्तकें लिखने वाले लेखक, चित्रकार कम नहीं हैं। झूठी विज्ञापनबाजी करके अपनी ज्ञान शक्ति का दुरुपयोग करने वालों की संख्या पर्याप्त है। ऐसे असत्य प्रकृति के लोगों को जब ये तीन शक्तियां मिल जाती हैं तो वे उनका दुरुपयोग करते हैं। दुरुपयोग का निश्चित परिणाम उनका छिन जाना है। प्रकृति का नियम है कि वो अयोग्य हाथों में किसी वस्तु को अधिक समय नहीं रहने देती। जो ब्राह्मण हैं, ब्रह्म प्रकृति के हैं। ब्रह्म ने उन्हें उपर्युक्त तीन लाभों का स्थायी अधिकारी बताया है। यही ईश्वरीय नियम है। जिन्हें स्थायी रूप से श्री, प्रतिष्ठा और ज्ञान का अधिकारी बनना हो, सदा के लिए इनका रसास्वादन करना हो, उन्हें ब्राह्मण बनना चाहिए। अपने गुण कर्म स्वभाव में ब्राह्मणी भावों की प्रधानता रखनी चाहिए, तभी ये तीन तत्व स्थायी रूप से उनके पास ठहरेंगे।
सविता ने, परमात्मा ने अपनी सावित्री से, सत्य शक्ति से ब्राह्मण को वर दिया है। हमें तप द्वारा, योग द्वारा, यज्ञ द्वारा, प्रेम द्वारा, न्याय द्वारा ब्राह्मण बनने का प्रयास करना चाहिए, जिससे संसार के इन तीन दिव्य सुखों के अधिकारी बन सकें। ब्राह्मण के पास, सन्मार्गगामी के पास वैभव किस प्रकार पहुंचता और ठहरता है, इसका विवेचन करते हुए उपनिषदकार ने परस्पर संबंधों को गिनाया है कि वो परस्पर संबंध की श्रृंखला किस प्रकार संपन्नता की प्राप्ति कराने में समर्थ होती है। gayatri के प्रथम पाद तत्सवितुर्वरेण्यम का भू प्रतिनिधि कहा गया है। तीन व्याहृतियों से भू, भुव, स्व से gayatri के तीन पद आविर्भूत हुए हैं। भू कहते हैं पृथ्वी लोक को। पृथ्वी को पृथ्वी के निवासियों से ऋक को ज्ञान से संबंध किया, ज्ञान से अग्नि अर्थात क्रिया को संबंध किया, अग्नि से श्री को अर्थात क्रिया से वैभव को जोड़ दिया, वैभव को स्त्री से अर्थात तृप्ति से जोड़ा, तृप्ति से मिथुन अर्थात जोड़ा बना, मैत्री हुई, मैत्री से प्रजा अर्थात बहुजन संबंध स्थापित हुए, बहुजन सहयोग से कर्म हुए, सत्कर्मों से तप के लिए साहस बढ़ा, तप से सत्य मार्ग मिला, सत्य मार्ग से ब्रह्म प्राप्ति हुई, ब्रह्म प्राप्ति करने वाला ब्राह्मण कहलाया। ब्राह्मण ने व्रत को अपनाया, आदर्शवादी आचरण की प्रतिज्ञा की। इस प्रकार जिसका जीवन आदर्शवादी आचरण की प्रतिज्ञा से ओतप्रोत है, वो ब्राह्मण सुतीक्ष्ण, परिपूर्ण और अखंडित होता है। उसकी तीक्ष्णता में, क्रियाशीलता में, पूर्णता में कुछ भी कमी नहीं होती, उसे कोई खंडित नहीं कर सकता। जो इस प्रकार का ज्ञान रखता है, जो इस प्रकार gayatri की व्याख्या करता है, उसका जीवन और वंश अविच्छिन्न रहता है। gayatri के प्रथम पाद का शब्दार्थ तो बहुत साधारण है, उसे समझने मात्र से उतना लाभ नहीं मिल सकता जितना कि मिलना चाहिए। ब्रह्म ने स्त्री, प्रतिष्ठा और ज्ञान रूपी तीनों रत्नों का जिसे अधिकारी बनाया है, उसे gayatri से घेर दिया है। इसका तात्पर्य यह है कि gayatri के मर्यादा के भीतर जिन्होंने ब्राह्मणत्व प्राप्त किया है, वे ही भौतिक और आत्मिक आनंदों को प्राप्त करेंगे। जिनकी जठराग्नि तीव्र है, उनके लिए साधारण श्रेणी के पदार्थ भी रुचिकर और पुष्टिकर होते हैं, और जिनकी जठराग्नि मंद है, उनके लिए बढ़िया मोहन भोग भी रोग उत्पन्न करते हैं।
gayatri से आच्छादित ब्रह्मकर्मा मनुष्य की आत्मिक जठराग्नि ऐसी तीव्र होती है कि वो थोड़ी मात्रा में प्राप्त हुए पदार्थों से भी पर्याप्त रसास्वादन कर सकता है। जो ये जानता है कि gayatri के प्रथम पाद का वास्तविक उद्देश्य मानव जीवन को आदर्शवाद की प्रतिज्ञा से ओतप्रोत बनाना है, वही उनका वास्तविक तात्पर्य जानता है। जो इस ज्ञान को व्यवहार में लाता है, अर्थात अपने को वैसा ही बनाता है, उसका जीवन अविच्छिन्न होता है, अर्थात जीवन भर पथभ्रष्ट नहीं होता और उसका वंश भी नष्ट नहीं होता। पीछे भी जन्म जन्मांतरों तक वो भावना नष्ट नहीं होती। इस अविच्छिन्नता के कारण उसे श्री, प्रतिष्ठा और ज्ञान का भी अभाव नहीं होता।
भर्गो देवस्य धीमहि इति सावित्र्या द्वितीयः पादः।
भर्गो देवस्य धीमहि ये सावित्री का दूसरा पाद है।
अन्तरिक्षेण यजुः समदधात्, यजुषा वायुं, वायुना अभ्रम्, अभ्रेण वर्षं, वर्षेणौषधिवनस्पतीन्, ओषधिवनस्पतिभिः पशून्, पशुभिः कर्म, कर्मणा तपः, तपसा सत्यं, सत्येन ब्रह्म, ब्रह्मणा ब्राह्मणं, ब्राह्मणेन व्रतं, व्रतेन वै ब्राह्मणः संश्रितो भवति, अशून्यो भवत्यविच्छिन्नो भवति।
अंतरिक्ष से यजुष को युक्त करता है, यजुर्वेद से वायु को, वायु से मेघ को, मेघ से वर्षा को, वर्षा से औषधि वनस्पतियों को, औषधि वनस्पतियों से पशुओं को, पशुओं से कर्म को, कर्म से तप को, तप से सत्य को, सत्य से ब्रह्म को, ब्रह्म से ब्राह्मण को, ब्राह्मण से व्रत को तथा व्रत से ब्राह्मण तीक्ष्ण, पूर्ण और अविच्छिन्न होता है।
अविच्छिन्नोऽस्य तन्तुरविच्छिन्नं जीवनं भवति। य एवं वेद यश्चैवं विद्वानेवमेतं सावित्र्याः द्वितीयं पादं व्याचष्टे।
जो विद्वान इस प्रकार जानकर सावित्री के द्वितीय पाद की व्याख्या करते हैं, उनका वंश तथा जीवन अविच्छिन्न होता है। पिछली कंडिका में भू से ऋक को संबंधित करके प्रथम पाद का रहस्य समझाया गया था। इस कंडिका में gayatri के दूसरे पद का विवेचन करते हैं। भुव से अंतरिक्ष से यजु का संबंध किया है। यजु कहते हैं यज्ञ को, यज्ञ कहते हैं परमार्थ को। पहली कंडिका में ज्ञान द्वारा आदर्श जीवन की प्राप्ति का उपाय बतलाया था। यहाँ यज्ञ द्वारा व्रतमय जीवन होने की श्रृंखला का वर्णन करते हैं।
भुव से अंतरिक्ष में यजु को संयुक्त किया, यजु से वायु को, वायु से मेघ को, मेघ से वर्षा को, वर्षा से औषधि को और वनस्पतियों को, वनस्पतियों से पशुओं को संबद्ध किया। गीता में भी यज्ञ विधान का ऐसा ही वर्णन है। यज्ञ से वायु शुद्ध होगी, वायु के संपर्क से गुणदायक जल बरसता है, उससे वृक्ष, वनस्पतियां और पशु श्रेष्ठ तत्वों वाले होते हैं। उनका उपयोग करने से मनुष्य का मन श्रेष्ठ बनता है और श्रेष्ठ मन से श्रेष्ठ कर्म होते हैं। कर्म से मन को, मन से सत्य को, सत्य से ब्रह्म को, ब्रह्म से ब्राह्मण को और ब्राह्मण को व्रत से संबद्ध किया। अंततः यही क्रम आ गया। व्रत धारण करने से ब्राह्मण सुतीक्ष्ण, परिपूर्ण एवं अविच्छिन्न वंश वाला होता है। जो ज्ञान से प्राप्त होता है वही प्रकारांतर से यज्ञ द्वारा, श्रेष्ठ कर्मों द्वारा भी प्राप्त हो सकता है। उच्च अंतःकरण से निकली हुई सद्भावनाएं समस्त आकाश को, वातावरण को सतमय बना देती हैं और उस वातावरण में पलने वाले सभी पदार्थ सत्य से परिपूर्ण होते हैं। जिस वातावरण के कारण मनुष्य व्रत पारायण, व्रतवान होकर अविच्छिन्न जीवन वाला हो जाता है, वही इस दूसरी कंडिका का तात्पर्य है।
धियो यो नः प्रचोदयादिति सावित्र्यास्तृतीयः पादः।
धियो यो नः प्रचोदयात्, ये सावित्री का तीसरा पाद है।
दिवासाम समदधात् साम्नादित्यम् आदित्येन रश्मीन रश्मिभिर्वर्षं वर्षेणौषधि वनस्पतीन् ओषधि वनस्पतिभिः पशून् पशुभिः कर्म कर्मणा तपः तपसा सत्यं सत्येन ब्रह्म ब्रह्मणा ब्राह्मणं ब्राह्मणेन व्रतं व्रतेन वै ब्राह्मणः संशितो भवत्यशून्यो भवत्यविच्छिन्नो भवति। अविच्छिन्नोऽस्य तन्तुरविच्छिन्नं जीवनं भवति। य एवं वेद। यश्चैवं विद्वानेवमेतं सावित्र्यास्तृतीयं पादं व्याचष्टे।
द्युलोक से साम को उत्पन्न करता है, साम से आदित्य को, आदित्य से रश्मियों को, रश्मियों से वर्षा को, वर्षा से औषधि वनस्पतियों को, औषधि वनस्पतियों से पशुओं को, पशुओं से कर्म को, कर्म से तप को, तप से सत्य को, सत्य से ब्रह्म को, ब्रह्म से ब्राह्मण को, ब्राह्मण से व्रत को, व्रत से ब्राह्मण तीक्ष्ण, पूर्ण और अविच्छिन्न वंश होता है। जो विद्वान ये जानकर सावित्री के तृतीय पाद की व्याख्या करते हैं, वे अपने वंश एवं जीवन को अविच्छिन्न बनाते हैं।
gayatri का तीसरा पद स्व से आविर्भूत हुआ। स्व कहते हैं द्युलोक को। द्युलोक सामवेद से संयुक्त किया गया है। साम से आदित्य, आदित्य से रश्मियां, रश्मियों से वर्षा, वर्षा से औषधि वनस्पति, उनसे पशुओं का संबंध है। इनका प्रयोग करने से पूर्ण कंडिकाओं में वर्णित प्रकार से मनुष्य ब्रह्मचारी व्रतधारी बनकर अविच्छिन्न जीवन और वंश वाला बन जाता है। gayatri के तीन पादों में वो विज्ञान सन्निहित है जिसके द्वारा मनुष्य को श्री, प्रतिष्ठा और ज्ञान की उपलब्धि होती है। तीन पाद वेदों से बने हैं। प्रत्येक पाद एक एक लोकों का प्रतीक है। इन तीन लोकों से ये तीनों वेदों के मंत्र आवश्यक सामग्री को खींच कर लाते हैं और gayatri साधक को सब प्रकार से सुखी बना लेते हैं। इसके व्यक्तिगत लाभ ही नहीं वरन सामूहिक लाभ भी हैं। जैसे यज्ञ करने से वायु की शुद्धि, उत्तम वर्षा और उससे गुणकारी वनस्पति तथा दूध की उत्पत्ति होती है, वैसे ही gayatri द्वारा भी ये प्रक्रिया होती है। ये संबद्ध श्रृंखलाएं अपने में एक बड़ा भारी पदार्थ विज्ञान संबंधी रहस्य छिपाए बैठी हैं। एक पदार्थ से दूसरे का संबंध किस प्रकार का है, इसकी थोड़ी सी विवेचना हमने आध्यात्मिक शैली से की है, परंतु इसमें और भी विशद रहस्य मौजूद है, जिसके कारण gayatri का साधक उन तीनों लाभों से श्री, प्रतिष्ठा एवं ज्ञान से पर्याप्त मात्रा में लाभान्वित होता है और अंत में ईश्वर की प्राप्ति करके अविच्छिन्न जीवन को प्राप्त करता है, अर्थात अमर हो जाता है। उसे जरा मृत्यु के बंधन में नहीं बंधना पड़ता। ऐसा है इस त्रिपदा gayatri का रहस्य।
तेन ह वा एवं विदुषा ब्राह्मणेन ब्रह्माभिपन्नं ग्रसितं परामृष्टम्।
सावित्री के तीन पाद जानने वाला ब्राह्मण ब्रह्म प्राप्त, ग्रसित और परामृष्ट होता है।
ब्रह्मणा आकाशमभिपन्नं ग्रसितं परामृष्टम्। आकाशेन वायुरभिपन्नो ग्रसितः परामृष्टो। वायुना ज्योतिरभिपन्नं ग्रसितं परामृष्टं। ज्योतिषापोऽभिपन्ना ग्रसिता परामृष्टाः। अद्भिर्भूमिरभिपन्ना ग्रसिता परामृष्टा। भूम्यान्नमभिपन्नं ग्रसितं परामृष्टम्। अन्नेन प्राणोऽभिपन्नो ग्रसितः परामृष्टः। प्राणेन मनोऽभिपन्नं ग्रसितं परामृष्टं। मनसा वागभिपन्ना ग्रसिता परामृष्टा। वाचा वेदा अभिपन्ना ग्रसिताः परामृष्टाः। वेदैर्यज्ञोऽभिपन्नो ग्रसितः परामृष्टः। तानि ह वा एतानि द्वादश महाभूतान्येवं विधि प्रतिष्ठितानि तेषां यज्ञ एव परार्ध्यः।
ब्रह्म से आकाश प्राप्त, ग्रसित एवं परामृष्ट है। आकाश से वायु प्राप्त, ग्रसित तथा परामृष्ट है। वायु से ज्योति अभिपन्न, ग्रसित और परामृष्ट है। ज्योति से जल प्राप्त, ग्रसित और परामृष्ट है। जल से पृथ्वी प्राप्त, ग्रसित और परामृष्ट है। भूमि से अन्न अभिपन्न, ग्रसित और परामृष्ट है। अन्न से प्राण अभिपन्न, ग्रसित तथा परामृष्ट है। प्राण से मन अभिपन्न, ग्रसित तथा परामृष्ट है। मन से वाक अभिपन्न, ग्रसित तथा परामृष्ट है। वाक से वेद अभिपन्न, ग्रसित एवं परामृष्ट है। वेद से यज्ञ प्राप्त, ग्रसित एवं परामृष्ट है। इस प्रकार का ज्ञान रखने वालों में ये बारह महाभूत प्रतिष्ठित रहते हैं। इसमें यज्ञ ही सर्वश्रेष्ठ है। पिछली तीन कंडिकाओं में वर्णित gayatri के तीन पादों के रहस्यों को जो भली प्रकार जानता है, उस ब्राह्मण से ब्रह्म प्राप्त, ग्रसित और परामृष्ट होता है, अर्थात वो ब्राह्मण ब्रह्म को प्राप्त करता है, प्राप्त करके उसे अपने में पचाता है और उससे परामृष्ट आच्छादित होता है। उसके भीतर बाहर सब ओर ब्रह्म की सत्ता काम करती है। अब बारह ऐसी कड़ियां बताई जाती हैं जिन पर विचार करने से ये प्रकट हो जाता है कि पंचभूत, अंतकरण, चतुष्टय, वेद और यज्ञ सबका मूल केवल ब्रह्म है। ब्रह्म से ही एक कड़ी के बाद दूसरी कड़ी की तरह ये सब जुड़े हुए हैं, उसी से ओतप्रोत हैं। बताया गया है कि ब्रह्म से आकाश, आकाश से वायु, वायु से अग्नि, अग्नि से जल, जल से पृथ्वी, पृथ्वी से अन्न, अन्न से प्राण, प्राण से मन, मन से वाक, वाक से वेद और वेद से यज्ञ प्राप्त होता है, ग्रसित किया जाता है, आच्छादित होता है। ब्रह्म प्रत्यक्ष रूप से आंखों से दिखाई नहीं पड़ता। स्वल्प ज्ञान वाले मनुष्य समझते हैं कि पंचभूतों का ये पुतला ही सब कुछ करता है। उन्हें ये बताया गया है कि पंचभूत और तुम्हारे अंदर काम करने वाली मन, बुद्धि आदि की चैतन्यता ब्रह्म से पृथक नहीं है, वरन उसी से आच्छादित है। यदि ब्रह्म का आच्छादन इन पर न हो तो इनकी क्रियाशीलता समाप्त हो जाए और कोई तत्व कुछ भी काम करने में समर्थ न हो सके। जो प्रकृति में, पंचभूतों में, शरीर में ब्रह्म को, परमात्मा को समाया हुआ देखता है, वो ब्राह्मण कहलाता है। वो वेद और यज्ञ से घिरा होता है, अर्थात सद्ज्ञान और सत्कर्म उसके कण कण में व्याप्त होते हैं। इन सब ज्ञानों में यज्ञ ही, सत्कर्म ही सर्वोत्तम है, क्योंकि इस ज्ञान का तात्पर्य ही यह है कि मनुष्य सत्कर्म में लगे। जिसे ये सब रहस्य मालूम है, उसमें सब भूत प्रतिष्ठित रहते हैं, अर्थात समस्त सृष्टि विस्तार को वो अपने भीतर ही समझता है।
तं ह स्मैतमेवं विद्वांसो मन्यन्ते विद्मैनमिति यथा तथ्यमा अविद्वांसः।
जो विद्वान ये समझ लेते हैं कि हम इस यज्ञ के जानकार हो गए हैं, वे ही इसे नहीं जानते।
अयं यज्ञो वेदेषु प्रतिष्ठितः, वेदावाचि प्रतिष्ठिताः, वाङ्मनसि प्रतिष्ठिता, मने प्राणे प्रतिष्ठितं, प्राणोन्ने प्रतिष्ठितः, अन्नं भूमौ प्रतिष्ठितं, भूमिरप्सु प्रतिष्ठिता, आपो ज्योतिषि प्रतिष्ठिताः, ज्योतिर्वायौ प्रतिष्ठितं, वायुराकाशे प्रतिष्ठितः, आकाशं ब्रह्मणि प्रतिष्ठितं, ब्रह्म ब्राह्मणे ब्रह्मविधि प्रतिष्ठितं। यो ह वा एवं वित्स ब्रह्मवित् पुण्यां च कीर्तिं लभते सुरभींश्च गन्धान् सोपहत् पाप्ममानन्तां श्रियमश्नुते य एवं वेद। यस्यैवं विद्वानेवमेतां वेदानां मातरं सावित्री संपदम् उपनिषदमुपास्तु इति ब्राह्मणम। गोपथ ब्राह्मण एक ऑब्लिक अड़तीस।
यह यज्ञ वेद से प्रतिष्ठित है, वेद वाक में प्रतिष्ठित है, वाक मन में प्रतिष्ठित है, मन प्राण में प्रतिष्ठित है, प्राण अन्न में प्रतिष्ठित है, अन्न भूमि में प्रतिष्ठित है, भूमि जल में प्रतिष्ठित है, जल तेज पर प्रतिष्ठित है, आकाश ब्रह्म पर प्रतिष्ठित है, ब्रह्म ब्रह्मवेत्ता ब्राह्मण पर प्रतिष्ठित है। इस प्रकार जानने वाला ब्रह्मज्ञानी पुण्य एवं कीर्ति को प्राप्त करता है तथा सुरभित ग्रंथों को पाता है। वो व्यक्ति पापहीन होकर अनंत ऐश्वर्य को प्राप्त होता है। पिछली कंडिका में यज्ञ को सर्वोत्तम बताया गया है, परंतु ये ध्यान रखना चाहिए कि जो ये कहते हैं कि हम यज्ञ को जानते हैं, वे उसे नहीं जानते। कारण यह है कि दूसरे आदमी किसी कार्य के बाह्य रूप को देखकर ही उनके भले बुरे होने का अनुमान लगाते हैं, परंतु यथार्थ में काम के बाहरी रूप से यज्ञ का कोई संबंध नहीं। वो तो आंतरिक भावना पर निर्भर होता है। ये हो सकता है कि कोई व्यक्ति बड़े-बड़े दान, पुण्य, होम, अग्निहोत्र, ब्रह्मभोज, तीर्थ यात्रा आदि करता हो, पर उसमें उसका उद्देश्य यश लूटना या कोई और लाभ उठाना हो। इस प्रकार डॉक्टर के ऑपरेशन करने के समान ऐसे कार्य भी हो सकते हैं जो देखने में पाप प्रतीत होते हैं, परंतु कर्ता की सद्भावना के कारण वे श्रेष्ठ कर्म हों। इसलिए कौन आदमी यज्ञ कर रहा है या नहीं, इसका निर्णय उन व्यक्तियों की अंतरात्मा ही कर सकती है। बाहर के आदमी के लिए बहुत अंशों में उसका जानना संभव होने पर भी पूर्ण रूप से शक्य नहीं है।
पिछली कंडिका में जिन बारह कड़ियों को एक ओर से गिनाया था, इस कंडिका में उन्हें दूसरी ओर से गिनाया गया है, अर्थात क्रम उल्टा कर दिया गया। ये यज्ञ वेदों में, वाक मन में, मन प्राण में, प्राण अन्न में, अन्न भूमि में, भूमि जल में, जल तेज में, तेज वायु में, वायु आकाश में, आकाश ब्रह्म में और ब्रह्म ब्राह्मण में प्रतिष्ठित है। इस प्रकार इस श्रृंखला का एक सेरा ब्राह्मण है तो दूसरा यज्ञ, एक सेरा यज्ञ है तो दूसरा ब्राह्मण। दूसरी तरह से इसी को यूं कह लीजिए कि जो सद्ज्ञान और सत्कर्म से ओतप्रोत है वही ब्राह्मण है। जो इस प्रकार से जानता है, जो ब्रह्म ज्ञानी है, वो सुगंध की तरह उड़ने वाली पुण्यमयी कीर्ति को प्राप्त करता है। वो निष्पाप हो जाने से अनंत ऐश्वर्यों को भोगता है। वो ज्ञान का उपासक बनकर इस वेद माता गायत्री के उपनिषद का उपासक बनता है, अर्थात इस उपनिषद में वर्णित महान ब्रह्म ज्ञान को अपने अंतःकरण में धारण करके उससे अपना जीवन ओतप्रोत बनाता है। ऐसा व्यक्ति ही ब्राह्मण है, ऐसा शास्त्रों का अभिवचन है। हमारे YouTube channel Shantikunj video Gayatri Pariwar को सब्सक्राइब करें एवं बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि gayatri pariwar की विभिन्न गतिविधियों की जानकारी आपको मिलती रहे।